हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी झटपट बनने वाली ब्रेड कुकीज़। ये सुनिए आप इसकी आवाज़, सुना ना कितनी कुरकुरी है, बाहर से एकदम कुरकुरी और अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस आसान सी recipe को। हम फ्राइंग पैन में तीन से चार टेबल स्पून चीनी ले लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको कैरेमलाइज होने देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है, कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं और मेरे चैनल पे क्या recipe देखना पसंद करेंगे, जिसे मैं आपके नाम के साथ ही शेयर करूँगी। तो अब ये कैरेमलाइज होती है, तब तक हम अपना अगला काम करते हैं। ये मैंने दो ब्रेड स्लाइस ले लिए जिनको हम गोलाई में कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से दोनों कट कर लिए मैंने और इतने में हमारी चीनी भी कैरामलाइज हो चुकी है। तो अब इसको हम पूरे पैन में फैला लेंगे और ध्यान रखें फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए। पूरे पैन में फैला के हम इस पर ब्रेड स्लाइस रख लेंगे और जो साइड की चीनी है वो भी हम इसके ऊपर डालते जाएंगे ब्रेड के ऊपर और स्प्रेड करते जाएंगे। अब ब्रेड को पलट लेंगे और इसके ऊपर हम डेसिकेटेड कोकोनट डाल लेंगे और वापस इसको पलट लेंगे, जिससे कोकोनट सिक भी जाएगा और कैरमलाइज भी हो जाएगा, इसका कच्चापन निकल जाएगा। और दूसरी तरफ भी कोकोनट डाल लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे ये काम करें फ्रेंड्स, वरना कड़वापन आ जाएगा इसमें। तो अब ये तैयार है हमारी ब्रेड। अब फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसको बटर पेपर पे निकाल के हम रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा होने देंगे, फ्रिज में ना रखें वरना चीनी मेल्ट हो जाएगी। अब मेरी गलती ये थी कि मैंने इसको बटर पेपर पे रखा, तो उसको निकालने के लिए अब मैंने गीले कपड़े पे बटर पेपर को रख दिया है, जिससे ये आसानी से निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब ये हमारी झटपट सी ब्रेड कुकीज़ बनके तैयार है। आप चाहें तो इस पर रबड़ी भी लगा सकते हैं, जिससे ये और ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाएगी। तो बस आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी इसको फटाफट से बनाएं और जब भी मीठे की ग्रेवी हो इसको एंजॉय करें। Thank you.